राहुल गांदी जी कम जानकारी होने के शिकार हैं उनको शायद ये भी ग्यात नहीं कि मनरेगा डिमांड डिवन्स की है जितने उसकी मांगाती उस तरह से उसका बजट बढ़ता है और मैं उनको याद करवाना चाहता हूं कि जब कॉंग्रेस की सरकारें थी यूपिय की सरकार के समय मात्र 30,000 कोड़ पे अभी मुश्किल से खर्च कर पाते थे मनरेगा की योजना पे हिमाचल प्रदीश के दो दिवसिये दारे पर पहुंचे केंद्रिय सूचना प्रसारण इवं खेल मंत्री अनुराग चाकुने सौमवार को जिलाउना के गगरेट आर हरोली बीजिपी मंदलों की यार से आयोजित की गई बैठकों में भाग लिया इन बैठकों में कई विंदूओं पर चर्चा की गई वहीं साल दो हजार चाबिस में होने वाले लोग सभा चुनावों को लेकर भी रूप रेखा तयार की गई इससे पूर्व पत्रकारों से बाचीत की दारान अनुराग चाकों ने कॉंग्रेस नेतर राहुल गांधी और कॉंग्रेस को जम कर निशाने पर लिया राहुल गांधी को उन्होंने कम जानकारी होने का शिकार बताया तो कॉंग्रेस को जनता को ठगने वाली पार्टी करार दिया किंड्रिय मंत्री ने दावा किया कि साल दो हजार चौबिस के लोग सभचुनाव में पियम मोदी लगातार तीसरी वार्दीश की बागडोर संभालने वाले हैं राहुल गांदी जी कम जानकारी होने के शिकार हैं उनको शायद ये भी ग्यात नहीं कि मनरिगा डिमांड डिवन्स की है जितने उसकी मांग आती उस तरह से उसका बजट बढ़ता है और मैं उनको याद करवाना चाहता हूं कि जब कॉंग्रेस की सरकारें थी यूपिय की सरकार के समय हैं मात्र 30,000 कोड़ पर भी मुश्किल से खर्च कर पाते थे मनरिगा की योजना पर जब आपदा का समय भी आया उससे पहले भी भाजबा की सरकार के समय मोदी जी के नितरतब में मनरिगा में दुखने से जादा खर्च हुआ और 2020 में तो लगबग एक लाख 14,000 कोड़ पर खर्च हुआ क्योंकि डिमांड बड़ी उस समय है कोविड का समय था उसके अगले साल 2021 में 99,000 कोड़ पर खर्च हुआ इस साल भी लगबग 85,000 कोड़ से जादा ही खर्च हुआ होगा तो राहुल गांदी जी थोड़ा जागिये है माजुदा, प्रदेश सरकार को निशाने पर लेते हुए, अनुराग छाकुर ने कहा कि कॉंग्रेस पहले जनता से वाइदे करती थी और उन वाइदों को कभी पूरा नहीं किया जाता था इस वार कॉंग्रेस ने जनता को गारेंटी दी है लेकिन पूरा वो भी नहीं किया ज़ा रहा है केंद्रिय मंत्री ने कहा कि कॉंग्रेस सत्ता प्राप्ती के लिए जनता के साथ किसी भी प्रकार का जूठा वादा कर सकती है कॉंग्रेस सत्ता में आने के लिए कुछ भी वाइदे करती है पंजाब मध्या परदेश शत्यसगर राज्यस्तान करनाटक में कॉंग्रेस ने करजे माफी की बात कही ती किसानों की और पांचों राज्यों में करजे माफ नहीं हुए सबी राज्यों में कहा था बिरोजगारी भत्ता देंगे नहीं दिया और हिमाचर प्रदेश में भी जुटी वाइदे की बजाए अब गरंटियां लेकर आए है ये भी उतनी ही फेल है जितने इनके वाइदे फेल थे और प्रती दिन 30 कुरोड रुपे का करजा हिमाचर के उपर हिमाचर की सरकार चड़ा रही है 1500 रुपे महिलाओं के खाते में तो गया नहीं पर 1500 कुरोड रुपे का करजा जरूर नहीं चड़ गया है OPS तो मिला नहीं लेकिन CPS बनाने में ये सरकार कहीं पीछे रही नहीं खर्चे बढ़ाने में आगे और लोगों को इंतजार कराना लंबा इंतजार कराने में सबसे आगे हिमाचल परदेश के अप पूरे देशपर में ही मोदी जी के लिए फिर एक बार वोट पड़ेगा क्योंकि नरेंदर मोदी जी ने देश को आगे बढ़ाया है दुनिया की दस्वी से पांच्वी नंबर की अर्थवियस्ता भारत को बना दस्वी नंबर से बढ़ा कर यह अपने आप में दिखाता है कि मोदी जी के नेतरत में देश आगे बढ़ा है जब अर्थवियस्ता बढ़ती है तो उसको गरीब को सबसे बड़ा लाब मिलता है क्योंकि साड़े तीन करोड गरीबों को पक्के मकान मिले असी करोड लोगों को अनाज मिला मुफ्त में छे करोड लोगों को नलके के नए कुनेक्शन मिले साड़े 9 करोड महिलाओं को पर दाषोई ग्यास के सिलेंडर मिले 11 करोड किसानों को 226,000 करोड पिया किसान समान निधी मिली अब ये सारे वर्गों के लिए तो मोधी सरकार ने किया ही है 27 पर्षन गरीबों को गरीबी रेखा से बाहर निकालने का काम ये आज तक कोई सरकार ने कर पाई मोधी सरकार ने